आमिर खान भारतीय सिनेमा के वह कलाकार हैं जो बहुत ही इत्मीनान के साथ फिल्म बनाते हैं, उसके विभिन्न पहलुओं पर काम करते हैं और जब उन्हें लगता है कि इस फिल्म को रिलीज़ करने का समय आ गया है, तब उसे रिलीज़ करते हैं। लाल सिंह चड्ढा भी एक ऐसी ही फिल्म है जिसे उन्होंने बहुत ही शिद्दत के साथ बनाया है और बहुत ही सोच समझकर रचा है। फिल्म के डायरेक्टर आदित्य चंदन हैं और film Hollywood film Forrest Gump का रीमेक भी है, लेकिन फिल्म में आमिर खान का टच साफ नजर आता है और इतने बड़े कैनवास पर फिल्म को जिस तरह से रचा गया है वह ओरिजिनल में भी देखने को नहीं मिलता। इस तरह आमिर खान के इस सब्र का फल मीठा ही निकलता है। लाल सिंह चड्ढा कहानी लाल की है, जो कई चुनौतियों का सामना जिंदगी में करता है। पहली चुनौती जिंदगी में चलने की आती है, जिसके साथ ही उसका कम समझदार होना भी उसकी राह का कांटा है। लेकिन लाल की माँ जिंदगी में उसे कभी हार न मानने का सबक देते हुए आगे बढ़ने के लिए कहती है और लाल सिंह जिंदगी की दौड़ में सरपट दौड़ता है। जिंदगी में बाला और रूपा जैसे दोस्त भी लाल को मिलते हैं, जिनके कैरेक्टर के अलग ही पहलू सामने आते हैं। फिल्म के राइटर और डायरेक्टर ने लाल सिंह चड्ढा के नज़रिए से भारत की कई अहम घटनाओं को पेश किया है, जो काबिल तारीफ हैं। आदित्य चंदन ने पूरे दिल के साथ फिल्म को रचा है, तो अतुल कुलकर्णी ने कहानी के हर पहलू को ध्यान में रखकर गढ़ा है। सिर्फ कहानी की लेंथ को थोड़ा कसा जा सकता था, क्योंकि सेकंड हाफ में फिल्म एक समय पर आकर खिंची हुई लगती है। लाल सिंह चड्ढा एक्टिंग की बात करें तो लाल सिंह चड्ढा में आमिर खान ने अच्छा काम किया है। वह लाल के किरदार में गहरे तक समा गए हैं। करीना कपूर ने अपने किरदार को अच्छे से निभाया है और यह जेहन में लंबे समय तक ताज़ा भी रहता है। नागा चैतन्य का बॉलीवुड में अच्छा डेब्यू है। मानव विज और मोना सिंह की भी मानव विज और मोना सिंह भी छाप छोड़ने में कामयाब रहते हैं। आमिर खान की लाल सिंह चड्ढा इस दौर की महत्वपूर्ण फिल्म है, जिसे एक बार देखना तो बनता है। जहां फिल्म लाल सिंह चड्ढा को रिलीज होने से पहले ही बायकॉट करने की मांग की जा रही थी, तो वहीं अब फिल्म रिलीज होने के बाद लोगों की राय पूरी तरह से बदल गई है। तो आइए जानते हैं कि फिल्म कैसी है। लाल सिंह चड्ढा में आमिर खान के अलावा करीना कपूर खान, नागा चैतन्य, मोना सिंह और मानव विज भूमिकाओं में हैं। इसमें जहां आमिर खान सरदार बने हैं, वहीं करीना उनकी सरदारनी बनी है। फिल्म की कहानी पंजाब के लड़के लाल सिंह चड्ढा की है, जो दिव्यांग है और बिना सहारे के चल नहीं सकता। उसकी मां उसका लगातार हौसला बढ़ाती है। फिर लाल सिंह की मुलाकात रूपा यानी करीना कपूर से होती है। रूपा भी उसका हौसला बढ़ाती है और फिर एक घटना के बाद लाल दौड़ने लगता है। फिल्म में भारतीय इतिहास की कई घटना को दिखाया गया है। देश की आज़ादी से लेकर सिखों के खिलाफ हुई हिंसा और सुष्मिता सेन का मिस यूनिवर्स बनने तक हर एक घटना को बेहतरीन तरीके से दिखाया गया है। ट्रेलर देखकर ऐसा लगा था कि लाल सिंह चड्ढा फॉरेस्ट गंप सस्ती कापी होगी, मगर ऐसा हुआ नहीं। फिल्म में आमिर खान ने जान डाल दी है। एक पल को एहसास नहीं होता कि वे आमिर हैं। सच में इसीलिए ही उन्हें मिस्टर परफेक्शनिस्ट कहते हैं। कहानी जिस तरह से आगे बढ़ती है, आपको हंसी भी आती है और इमोशनल भी कर जाती है। यह फिल्म आपका पूरा मनोरंजन करती है। फिल्म एक विदेशी कहानी पर आधारित है, लेकिन जिस तरह से उसे इंडियन तरीके से अडॉप्ट किया गया है वो काबिल तारीफ है। फिल्म में जिस तरह से दंगों को मलेरिया कहकर संबोधित किया गया है, यह मैसेज गहरा असर छोड़ता है। वहीं करीना कपूर बेहद खूबसूरत लगी हैं। बहुत वक्त बाद उन्हें ऐसे रोल में देखकर अच्छा लगा।
फिल्म का वो हिस्सा बहुत अच्छा है जब शाहरुख खान का कैमियो आता है। बड़े पर्दे पर किंग खान का जादू फैंस को खुश कर जाता है। इस फिल्म का निर्देशन आदित्य चंदन ने किया है। इसमें पहले उन्होंने आमिर खान के साथ सीक्रेट सुपरस्टार बनाई थी। इस फिल्म में उनका डायरेक्शन और निखरा है। आमिर खान की फिल्म Laal Singh Chaddha एक मास्टरपीस फिल्म है। फिल्म के गाने भावुक करने और हौसला देने वाले हैं। इस फिल्म की कहानी कभी आपको भावुक करती है तो कभी हंसाती है। फिल्म के हर कलाकार ने पूरी मेहनत से काम किया है। आपको अपने परिवार वालों के साथ ये फिल्म जरूर देखनी चाहिए। Laal Singh Chaddha छः एकेडमी अवार्ड जीतने वाली फिल्म फॉरेस्ट गंप का ऑफिशियल भारतीय रीमेक है। अतुल कुलकर्णी ने भारत को ध्यान में रखते हुए कुछ बदलाव के साथ इस फिल्म को लिखा है। Laal Singh Chaddha एक ऐसा शख्स है जिसे बात देर से समझ में आती है और कह सकते हैं कि वह स्ट्रीट स्मार्ट नहीं है। दिल का साफ है और माँ का कहना आंख मूंद कर मानता है। बचपन में उसके पैरों में तकलीफ के कारण वह ठीक से चल नहीं पाता, लेकिन फिर ऐसी दौड़ लगाता है कि रुकता ही नहीं है। लाल का जीवन उसकी माँ मोना सिंह रूपा यानी करीना कपूर और उसके लिए मर मिटने को तैयार खास दोस्त बाला यानी नागा चैतन्य और दुश्मन देश का रहने वाला मोहम्मद पाजी यानी मानव विज के इर्द गिर्द घूमती है। जीवन के अलग अलग मोड़ पर ये उसके जीवन में शामिल होते हैं और वक्त आने पर जुदा हो जाते हैं। लाल के कारण इनका और इनके कारण लाल के जीवन में बदलाव आते हैं। लाल के जीवन के साथ साथ भारत में घटी प्रमुख घटनाएं, आपातकाल, भारत का 1983 में विश्व कप जीतना, इंदिरा गांधी की हत्या, आडवाणी की रथ यात्रा, बाबरी मस्जिद का ढांचा गिराया जाना, सुष्मिता सेन का मिस यूनिवर्स बनना से लेकर 2014 के चुनाव तक की घटनाएं फिल्म की पृष्ठभूमि में चलती रहती हैं। फिल्म की शुरुआत शानदार है। Laal Singh Chaddha का किरदार पहली फ्रेम से ही दर्शकों से कनेक्ट हो जाता है। लाल सिंह की मासूमियत, उसका ऐब, उसका बोलने का ढंग, उसकी बॉडी लैंग्वेज, उसकी सोच बहुत अच्छी लगती है। बालक लाल सिंह बहुत ही क्यूट लगता है और युवा लाल सिंह भी प्रभावित करता है, जो रेल से चंडीगढ़ जा रहा है। गोलगप्पे खाते हुए यह सह यात्रियों को अपने जीवन की कहानी सुनाता है। लाल सिंह के जीवन में कैसे चमत्कार हुए, उसके नाना पर नाना और पर पर नाना क्या करते थे, रूपा उसकी दोस्त कैसे बनी, कैसे वह सेना में शामिल हुआ, ये किस्से बहुत ही उम्दा तरीके से फिल्माए गए हैं। सेना में लाल सिंह और बाला की दोस्ती वाला प्रसंग भी मनोरंजक है। बाला का रिटायर होने के बाद चड्डी बनियान के प्रति उसका जुनून खूब हंसाता है, लेकिन जैसे ही एक घंटा बीतता है लाल सिंह से आप अच्छी तरह परिचित हो जाते हैं। आप कुछ और नया जानने के लिए उत्सुक होते हैं। फिल्म का ग्राफ तेजी से नीचे आता जाता है। अचानक कहानी ठहर जाती है। कहानी बताने वाले के पास नया कुछ नहीं रहता। जो ट्रैक डाले गए हैं वो प्रभावित नहीं करते। लाल सिंह की माँ और उसके दोस्त बाला वाले ट्रैक तो उम्दा हैं, लेकिन मोहम्मद वाला ट्रैक फिल्म के सिंक में नहीं बैठता। कारगिल युद्ध के दौरान अपने सैनिकों की जान बचाता हुआ Laal Singh Chaddha दुश्मन देश के मोहम्मद को भी उठा लाता है। आश्चर्य तो ये कि सेना के अस्पताल में मोहम्मद का इलाज चलता है, लेकिन उसे कोई पहचान नहीं पाता, उसके बारे में कोई जानने की कोशिश भी नहीं करता। मोहम्मद को इलाज कर छोड़ दिया जाता है। यह लेखक द्वारा की गई बड़ी चूक है और दर्शक इस कैरेक्टर को ठीक से स्वीकार नहीं कर पाते।
लाल सिंह और मोहम्मद पर खासे फुटेज खर्चा किए गए हैं और यहाँ पर आकर फिल्म में मनोरंजन का स्रोत सूख जाता है। रूपा के लाल के जीवन में फिर आने के बाद फिर फिल्म में जान आ जाती है, लेकिन इसके पहले एक उबाऊ दौर से गुजरना पड़ता है। फिल्म का एक माइनस पॉइंट ये भी है कि पृष्ठभूमि में हो रही भारत की बड़ी घटनाओं में मूल कहानी का कोई तालमेल ही नहीं है। इन घटनाओं को बिना किसी का पक्ष लिए उनका तस रखा गया है, लेकिन Laal Singh Chaddha के जीवन में इन घटनाओं का क्या असर हो रहा है वो नदारद है। ऐसा लगता है कि सिर्फ समय को दर्शाने के लिए घटनाएँ दिखाई गई हैं, जैसा कि आमतौर पर फिल्मों में दिखाया जाता है। होना तो ये चाहिए भी था कि इसका थोड़ा सा संबल लाल सिंह के साथ भी दिखाना था। अतुल कुलकर्णी ने बतौर लेखक थोड़े बदलाव किए हैं, कुछ बदलाव और कर सकते थे। फॉरेस्ट गंप लगभग तीन दशक पुरानी फिल्म है और इसके बाद से दर्शक उन बातों से भली भांति परिचित हो चुके हैं जिसे फॉरेस्ट गंप देखते समय चौंक गए थे। क्या फॉरेस्ट गंप का रीमेक अब बनाना उचित है? इस सवाल पर भी गौर किया जाना चाहिए। निर्देशक आदित्य चंदन ने फिल्म को तल्लीनता से बनाया है। फिल्म का लंबा डिस्क्लेमर ही दर्शकों को इशारा कर देता है कि वह फिल्म को आराम से देखना है। दर्शक इसके लिए तैयार भी हो जाते हैं, लेकिन फिल्म बीच में गोता लगाती है तो इसकी लंबाई अखरने लगती है। अदय चंदन ने Laal Singh Chaddha के किरदार पर मेहनत की है। उसकी मासूमियत तो दिल को छूती है, लेकिन इसी के बल पर पूरी फिल्म नहीं देखी जा सकती। शुरुआती घंटे के बाद आदित्य के पास देखने के लिए कुछ ज़्यादा नहीं बचता। एक्टिंग डिपार्टमेंट में फिल्म मजबूत है। हालाँकि आमिर खान के अभिनय पर लोग दो भागों में बटे नजर आएंगे। कुछ को आमिर खान का आंखें फाड़ना, एक खास मैनरिज्म में बोलना, गर्दन को अजीब तरीके से घुमाना अच्छा लगेगा। वहीं दूसरे कई लोगों को यह कैरिकेचरनुमा एक्टिंग लगेगी या उन्हें पीके द्वारा निभाया गया किरदार एक्सटेंशन Laal Singh Chaddha में नजर आएगा। करीना कपूर खान सुंदर लगी हैं और एक ऐसे लड़के का किरदार जो Laal Singh Chaddha से प्यार के बजाय अपनी महत्वाकांक्षा से ज़्यादा अहमियत देती है, उन्हें मैच्योरिटी के साथ निभाया है। Laal Singh Chaddha की मां के रूप में मोना सिंह की एक्टिंग नेचुरल है। चैतन्य अक्किनेनी ने भी खूब हंसाया है। बीते जमाने की अभिनेत्री कामिनी कौशल को देखना अच्छा लगता है। मानव विज औसत रहे हैं। शाहरुख खान चंद सेकंड के लिए नजर आते हैं, लेकिन फिल्म देखने के बाद भी लंबे समय तक याद किए जाते हैं। अभिजीत भट्टाचार्य के बोल सार्थक है। प्रीतम का संगीत भले ही हिट नहीं हुआ हो, लेकिन गाने धीरे धीरे अपनी जगह बना लेते हैं। तनुष टिकू का बैकग्राउंड म्यूजिक क्लास अपील लिए हुए है। सेत की सिनेमेटोग्राफी शानदार है। आउटडोर शूट देखने लायक है और फिल्म को भव्य बनाता है। सभी ने मेहनत भी की है, लेकिन एक क्लासिक फिल्म का रीमेक बनाने में देरी हुई। इसका असर Laal Singh Chaddha पर नजर आता है। गोलगप्पे का मजा लेने के लिए सिर्फ मैदे या आटा की छोटी गोली गोल पूरी से बात नहीं बनती। मसालेदार पानी, चटनी, पुदीना, इमली, आलू, बूंदी, खटाई और भी बहुत कुछ चाहिए स्वाद के लिए।
आमिर खान की Laal Singh Chaddha सिर्फ करारी पूरी है, बाकी स्वाद की चीज़ें इसमें गायब हैं। पौने तीन घंटे की बहुत धीमी और लंबी फिल्म जो दर्शकों के धीरज की कड़ी परीक्षा लेती है और अंततः उबा देती है। आज जब भाग दौड़ भरी ज़िंदगी में लोगों को ढंग से सांस लेने की फुर्सत नहीं है, लोग जी जान से मेहनत करके भी पिसे जा रहे हैं, ठीक से अपनी और परिवार की ज़रूरतें पूरी नहीं कर पा रहे हैं, आमिर खान एक ऐसे आदमी की कहानी लाए हैं जो लगभग मंदबुद्धि है, लेकिन किस्मत कहिए या चमत्कार, वह हंसते मुस्कुराते ज़िंदगी में सब कुछ पता चल जाता है। आमिर खान के नाम पर एक अच्छी फिल्म की उम्मीद लेकर जाने वाले को यही लगता है कि गोलगप्पा मुंह तक आते आते फच से फूट गया। कोई भी फिल्म सिर्फ एक्टर की अच्छी एक्टिंग के लिए नहीं देखी जा सकती। हॉलीवुड में फॉरेस्ट गंप को बने 28 साल हो चुके हैं। दुनिया की कहानियाँ बहुत बदल चुकी हैं, लेकिन बॉलीवुड के मेकर्स को लगता है कि हिंदुस्तानी दर्शक का मानसिक विकास नहीं हुआ है। Laal Singh Chaddha की माँ उसे नाना परनाना के किस्सों के पीछे प्रथम विश्व युद्ध जो कि 1914 टू 1918 तक ले जाती है, जबकि लाल की ज़िंदगी अब की बार मोदी सरकार जो कि 2014 तक आती है। लगभग 100 साल के दौर को फिल्म में दिखाने की कोशिश की गई। लगभग 100 साल के दौर को फिल्म में दिखाने की कोशिश की कोई तुक नज़र नहीं आती। वास्तव में यह पूरी शताब्दी के पर्दे पर कहीं भी गहराई से नहीं दिखी है। कारगिल युद्ध के प्रकरण को छोड़ दे तो ऐसा लगता है कि Laal Singh Chaddha एक व्यक्ति है जिसकी ज़िंदगी पर बना कोई डॉक्यूमेंट्री आप देख रहे हैं। इसमें आने वाली बड़ी घटनाएं बस कहने के लिए यहाँ दर्ज की गई हैं, वह भावात्मक रूप से आपको किसी स्तर पर नहीं छूती हैं। Laal Singh Chaddha की एक बड़ी समस्या यह है कि इसमें आमिर खान का जोर कहानी सुनाने पर ज़्यादा है, दिखाने पर कम। जहाँ जहाँ घटनाएं दिखाई जा रही हैं वहाँ भी आमिर खान दर्शक को मामला समझा रहे होते हैं, जैसे आप उसे देखकर समझ नहीं सकते। एक्टिंग के मामले में आमिर खान यहाँ थ्री इडियट्स और पीके की तरह आंखें चौड़ी करके हर पल चौंकते हैं या बात बात पर मुस्कुरा देते हैं। उनका नया रूप नहीं दिखता। हाँ, सरदार जी के रूप में वह जरूर स्मार्ट और अलग दिखे हैं। Laal Singh Chaddha की कहानी भले ही भावुक करे, लेकिन इसका स्क्रीन प्ले बहुत धीमी गति से चलता है। Laal Singh Chaddha की बातों में दोहराव है, चाहे हर बात मम्मी कहती वाली बात हो या फिर बार बार रूपा का उसकी ज़िंदगी में आना जाना। फिल्म की कहानी यह है कि Laal Singh Chaddha एक बच्चा है जो पंजाब के एक छोटे से शहर में रहता है। वह चीज़ों को बहुत धीमी गति से समझता है, लेकिन माँ लगातार उसे समझाती है कि वह किसी से कम नहीं है। बचपन में Laal Singh Chaddha अपने पैरों में लगे ब्रेसेज के सहारे चल पाता है। बचपन में ही उसे स्कूल में रूपा डिसूजा से प्यार हो जाता है और वह पूछता है कि वह क्या उससे ब्याह करेगी, लेकिन वह एक टूटे हुए परिवार की रूपा को ज़िंदगी में खूब पैसा कमाना है, मुंबई जाकर हीरोइन बनना है। लाल बहुत तेज दौड़ता है और नाना पर नाना की तरह आर्मी में भर्ती हो जाता है। कारगिल युद्ध में हिस्सा लेकर वह अपने पांच सिपाहियों की जान बचाता है। अपने राष्ट्रपति के हाथों वीरता का पुरस्कार मिलता है। वहां से रिटायर होकर वह जब घर लौटता है, अब उसे रूपा का इंतजार है। बस इसी बीच सेना में मिले दोस्त बाला यानी नागा चैतन्य और पाकिस्तानी आतंकी मोहम्मद भाई यानी मानव विज के भी ट्रैक बीच में आता जाता है। क्या अंत में लाल की ज़िंदगी में रूपा लौटेगी? क्या वह हीरोइन बन पाएगी? इन सवालों के जवाब कहानी देती है। Laal Singh Chaddha पहले हिस्से में तो ठीक है, लेकिन दूसरा हिस्सा तमाम बातों को खींचता चला जाता है। इसमें संदेह नहीं कि कई जगहों पर आमिर खान की एक्टिंग बहुत शानदार है। बाला के सेना के रिटायर होकर चड्ढी बनियान बेचने की योजना का ट्रैक भी हल्का फुल्का कामिक है, मगर मोहम्मद भाई की कहानी गले उतारना मुश्किल है। पाकिस्तानी सेना या आतंकवादी संगठन की तरफ से कारगिल में लड़ रहे इस आदमी को लाल बचाता है, मगर उसका कोई रिकॉर्ड सेना या सुरक्षा बलों के पास नहीं है। अस्पताल से छुट्टी होने के बाद वह खुला घूमता है और मुंबई में रहता है। लाल सिंह उसके साथ हाथ मिलाकर चड्ढी बनियान का बिजनेस करता है और दोनों इतने बड़े अंतरप्रेन्योर बन जाते हैं कि एक नेशनल पत्रिका के कवर पर छपते हैं। फिर एक दिन मोहम्मद भाई वापस पाकिस्तान भी लौट जाता है। कई मिनटों तक देश की सड़क पर बेवजह दौड़ते लाल सिंह का लंबा दृश्य कहानी में कोई पते की बात नहीं करता है। कहानी में ना ठीक ढंग से रोमांस है और ना कॉमेडी और ना एक्शन। इमोशन भी ऊंचाई तक नहीं ले जाते। करीना कपूर के आखिरी दृश्यों में अच्छी लगी। करीना कपूर फिल्म के आखिरी दृश्यों में अच्छी लगी हैं, जबकि बाकी दृश्यों में बेहद औसत। कहानी में वह बीच बीच में आती जाती हैं। उनके जीवन का द्वंद्व ढंग से नहीं उभरता। निर्देशक अद्वैत चंदन के बारे में कह सकते हैं कि वह सिनेमा की कला जानते हैं, लेकिन अपने समय की कहानी का चयन करने में चूक गए। फॉरेस्ट गंप का हिंदी रूपांतरण अतुल कुलकर्णी ने किया है। उन्होंने कथा पटकथा में कसावट का ध्यान नहीं रखा। यह फिल्म की बड़ी कमजोरी है। टाइटल गीत कहानी जीवन दर्शन से भरा और सुनने में अच्छा है, जबकि बाकी संगीत कुछ खास नहीं है। पूरी फिल्म के संवादों का टोन ठेठ पंजाबी है, हालाँकि आप उन्हें आसानी से समझ सकते हैं। कुल मिलाकर लाल सिंह चड्ढा ऐसी फिल्म नहीं है जिसमें आपको अपना समय दिखाई दे। वह आमिर खान भी यहाँ नज़र नहीं आते। वो एंटरटेनर है जो हंसाते रुलाते गंभीर बात कह जाते हैं। लाल सिंह चड्ढा एक आम इंसान की असाधारण जर्नी की कहानी है। लाल सिंह चड्ढा का जन्म 1971 में गुरप्रीत के घर हुआ था। वह अपने पति से अलग हो जाती है और लाल को अकेले ही पंजाब के पठानकोट के पास करौली गाँव में पालती है। लाल सिंह चड्ढा को बचपन में लेग ब्रेसेस लगाया जाता है। उसके साथ उसे चलना मुश्किल लगता है। उसके ऊपर उसका आईक्यू कम है और इसलिए वह स्कूल में मजाक का पात्र बन जाता है। लेकिन रूपा डिसूजा उसकी सहपाठी उसकी करीबी दोस्त बन जाती है। लाल को तुरंत उससे प्यार हो जाता है। दोनों दिल्ली में भी एक कॉलेज में पढ़ते हैं। एक दिन जबकि लाल का कुछ बदमाशों द्वारा पीछा किया जा रहा है, वह गलती से अपने कॉलेज के मैदान में प्रवेश करता है और खेल कोच उसे बिजली की गति से दौड़ते हुए देखता है। लाल अपने कॉलेज के चल रहे टूर्नामेंट में भाग लेता है और एक चैंपियन बन जाता है। वह रूपा से प्यार करना जारी रखता है, लेकिन रूपा उसे एक दोस्त के रूप में पसंद करती है और हैरी से प्यार करती है। वह एक मॉडल और अभिनेत्री बनना चाहती है और मुंबई में शिफ्ट हो जाती है। लाल इस बीच सेना में भर्ती हो जाता है, जैसे उनके पूर्वजों ने किया था। ट्रेनिंग के दौरान उसकी बला से दोस्ती हो जाती है। उसके पूर्वज पुरुषों के लिए इनवरियर डिजाइन करते थे और अंडरगारमेंट बिजनेस शुरू करना उनका सपना है। वो इतने करीब हो जाते हैं कि वह लाल को अपने भविष्य के व्यवसाय में एक साझेदारी की पेशकश करता है। लाल ने इसे स्वीकार कर लिया। अफसोस की बात है कि 1999 में कारगिल युद्ध छिड़ गया और बाला की मृत्यु हो गई। आगे क्या होता है ये इस फिल्म में दिखाया गया है। लाल सिंह चड्ढा फॉरेस्ट गंप जो कि उन्नीस में आई थी, का एक भारतीय रूपांतरण है। कहानी अपनी तरह की अनूठी है। अतुल कुलकर्णी की अनुकूलित पटकथा में इसके हिस्से खूबियाँ हैं। लेखक की सबसे बड़ी उपलब्धि यह है कि कहानी का भारतीयकरण खूबसूरती से किया गया है। साथ ही उन्होंने फ़िल्म को ओरिजिनल की तुलना में बहुत कम डार्क बनाया है, खासकर रूपा के किरदार के संबंध में, लेकिन लिखावट खिंची हुई है और इसे छोटा किया जा सकता था। अतुल कुलकर्णी के डायलॉग मधुर और सरल हैं। आदित्य चंदन का निर्देशन साफ़ सुथरा है। जिस तरह से वह फ़िल्म के एक ट्रैक से दूसरे ट्रैक से जोड़ते हैं, वह सहज है। कुछ सीन बेहतरीन है क्योंकि उन्हें अच्छी तरह से हैंडल किया गया है। दूसरी तरफ़ फ़िल्म का सबसे बड़ा अपराधी सेकंड हाफ़ है। जहाँ फ़र्स्ट हाफ़ करीब एक घंटा पंद्रह मिनट लंबा है, वह सेकंड हाफ़ एक घंटे पच्चीस मिनट से ज़्यादा का है। रीमेक फॉरेस्ट गंप से लगभग बाईस मिनट लंबा है और सेकंड हाफ़ में यह महसूस किया जा सकता है। कई दृश्य दर्शकों को धैर्य की परीक्षा लेते हैं और निर्माताओं को बेहतर प्रभाव के लिए लंबाई में कटौती करनी चाहिए थी। रोमांटिक ट्रैक कुछ जगहों पर प्यारे हैं, लेकिन कुल मिलाकर यह पूरी तरह से आश्वस्त करने वाले नहीं हैं। मोहम्मद भाई को ट्रैक की तरह कुछ प्लाट पॉइंट दिलचस्प हैं, लेकिन दर्शकों के लिए इसे पचा पाना मुश्किल होगा। अंत में फ़िल्म को ऐसे बनाया गया है कि वह बड़े पैमाने पर दर्शकों के लिए नहीं है। परफॉर्मेंस की बात करें तो आमिर खान शानदार परफॉर्म में हैं और इस किरदार को पूरी तरह से जीते हैं। कुछ दृश्यों में केवल अपनी आँखों के माध्यम से संवाद करते हैं, विशेष रूप से रनिंग सीक्वेंस में, और फिर से साबित होता है कि वह आज के बेहतरीन अभिनेताओं में से एक हैं। शुरुआत में वह रेसिंग दृश्यों में अपने अभिनय के साथ थोड़ा ओवर लगते हैं, लेकिन बाकी फ़िल्म में वह इसकी भरपाई कर देते हैं। करीना कपूर खान बहुत प्यारी लगती हैं और एक शानदार प्रदर्शन करती हैं। मोना सिंह काबिल तारीफ़ हैं। चैतन्य अक्किनेनी एक छोटी सी भूमिका होने के बावजूद एक बड़ी छाप छोड़ते हैं। मानव विजय एक सरप्राइज़ हैं और अच्छा काम करते हैं। अहमद बिन उमर और हस्पा अशरफ प्यारे लगते हैं। श्रीकांत वर्मा, गुनीत सिंह सोढ़ी और परमार ठीक हैं। कामिनी कौशल, अरुण बाली और आर्या शर्मा ठीक हैं। विजय मौर्य सिर्फ़ एक सीन के लिए हैं। सौम्या श्री बेलूरू को कोई गुंजाइश नहीं मिलती। शाहरुख खान शानदार लगते हैं। प्रीतम का संगीत कानों को सुकून देता है, लेकिन किसी भी गाने की सेल्फ लाइफ लंबी नहीं होगी। कहानी सबसे अच्छा गाना है, तूर कलिया काम करता है, क्योंकि यह एक महत्वपूर्ण मोड़ पर आता है। मैं की करा, फिर ना ऐसी रात आएगी और तेरे हवाले कोई खास छाप नहीं छोड़ पाया। तनुष टिकू का बैकग्राउंड स्कोर सिनेमाई है। सेत की सिनेमेटोग्राफी उत्कृष्ट है और निश्चित रूप से हाल के दिनों में सर्वश्रेष्ठ कैमरा वर्क में एक है। मुस्तफ़ा स्टेशन वाला का प्रोडक्शन डिज़ाइन रिच है। जोगेंद्र गुप्ता का मेकअप स्पॉट ऑन है। करीना के मामले में मैक्सिका बसु की वेशभूषा वास्तविक और ग्लैमरस लगती है। परवेज शेख का एक्शन खून से रहित है। रेड चिलीज डॉट वीएफएक्स का वीएफएक्स ग्लोब स्टैंडर्ड से मेल खाता है। हेमंती सरकार का एडिटिंग सही नहीं है। कुल मिलाकर Laal Singh Chaddha शानदार परफॉर्मेंस और प्यारे पलों में सजी फ़िल्म है। हालाँकि सेकंड हाफ़ में ज़्यादा लंबाई और धीमी गति फ़िल्म के प्रभाव को कम कर देती है। बॉक्स ऑफ़िस पर इसे रक्षाबंधन का लाभ शाम और लंबे विस्तारित सप्ताहांत से भी मिलेगा। हालाँकि फ़िल्म का कारोबार सिर्फ़ महानगरों के दर्शकों तक ही सीमित रहेगा और वह भी प्रीमियम मल्टीप्लेक्स में।
फ़िल्म Laal Singh चड्ढा उस हॉलीवुड फ़िल्म फॉरेस्ट गंप का हिंदी अनुकूलन है, जिसने इसके अभिनेता टॉम हैंक्स को विश्व सिनेमा में एक अलग पहचान दी थी। फ़िल्म को हिंदी में बनाने का पहले पहल विचार अभिनेता अतुल कुलकर्णी को यह फ़िल्म देखकर आया था। उन्होंने दो हफ़्ते के भीतर इसकी हिंदी पटकथा भी तैयार कर ली थी, लेकिन अपने मित्र आमिर खान को ये पटकथा सुनाने में उनको दो साल लग गए और इसके बाद आमिर को यह फ़िल्म बनाने में चौदह साल। और अब यह फ़िल्म सोशल मीडिया के बहिष्कारवादियों के निशाने पर है। इतिहास की घटनाओं का सिनेमाई संसार है फ़िल्म। पंजाब से आया एक बच्चा दिल्ली में प्रधानमंत्री आवास के सामने अपने परिवार के साथ फ़ोटो खिंचा रहा है और पीछे से गोलियों के चलने की आवाज़ें आती हैं। वापस अपने गाँव जाने के लिए माँ के साथ निकले इस बच्चे के सामने ही उसके ऑटो वाले के पेट्रोल छिड़क कर ज़िंदा जला दिया जाता है। माँ अपने बच्चे को लेकर दुकानों की ओट में छिपी है और वही गिरे कांच के टुकड़े उठाकर अपने बेटे की जूड़ी खोलकर उसके बाल काट देती है। यह उन्नीस सौ चौरासी का हिंदुस्तान है। देश में बीते पचास साल की घटनाओं को एक प्रेम कहानी के ज़रिए कैद करती आमिर खान की नई film Laal Singh Chaddha social media के उन सूरबीरों के निशाने पर आई फ़िल्म है, जिन्हें किसी भी खान सितारे की फ़िल्म से चिढ़ है। एक फ़िल्म बनती है और चलती है तो मुंबई के हज़ारों परिवारों के घर चूल्हा जलने की गारंटी बनती है। चंद लोगों से चिढ़े लोग अगर पूरी फ़िल्म इंडस्ट्री का इन बायकॉट से ऐसे ही तमाशा बनाना चाहे तो अलग बात है, नहीं तो फ़िल्म Laal Singh चड्ढा हिंदी सिनेमा के सफ़र का एक प्रशंसनीय दस्तावेज़ है, जिसे देखकर हर उस शख्स को रोना आ जाएगा जिसने एक बार भी ज़िंदगी में मोहब्बत की है। फ़िल्म Laal Singh चड्ढा छः ऑस्कर जीतने वाली फ़िल्म फॉरेस्ट गंप का आधिकारिक रीमेक है, लेकिन जिन्होंने ओरिजिनल फ़िल्म देखी है उन्हें फ़िल्म अपनी मूल फ़िल्म से बेहतर नजर आएगी। यहाँ फ़िल्म का भारतीय संस्कृति और देश के इतिहास के हिसाब से अनुकूलन करने वाले अतुल कुलकर्णी ने गजब की संवेदनशीलता का परिचय दिया है। सबसे पहले तो उत्सुकता इसी बात को लेकर होती है कि अपने खास बच्चे लाल का सामान स्कूल में एडमिशन कराने पहुँची उसकी माँ क्या कुर्बानी देगी। शुरू में संवाद देखकर डर लगता है कि कहीं यहाँ भी तो ओरिजिनल की तरह माँ अपने बच्चे के लिए सौदा तो नहीं कर बैठेगी, लेकिन अतुल कुलकर्णी ने पूरे दृश्य को जिस तरह से भारतीय संवेदनाओं के साथ बदला है, वहीं से फ़िल्म आगे की राह खुलती दिखने लगती है। Laal Singh चड्ढा जिसे थोड़ा बुद्धू किस्म का बच्चा कहते हैं वैसा है, दिमाग से कम और दिल से ज़्यादा समझता है। ऐसे लोग अब भी बुद्धू ही कहलाते हैं। आमिर खान की चार साल पहले रिलीज हुई फ़िल्म ठग्स ऑफ हिंदुस्तान का जब बॉक्स ऑफ़िस पर हश्र बुरा हुआ तो इल्ज़ाम आमिर खान पर आया कि पूरी फ़िल्म तो उन्होंने अपने हिसाब से ही बनाई है। आमिर अपनी फ़िल्मों के अघोषित निर्देशक होते हैं और ये बात सब जानते हैं। और यहाँ फ़िल्म Laal Singh चड्ढा देखते समय भी ये बात बार बार याद आती है कि आमिर इस फ़िल्म में सिर्फ़ अभिनेता ही नहीं बल्कि इसके निर्माता और अघोषित निर्देशक भी हैं। नाम फ़िल्म में अद्वैत चंदन का बतौर निर्देशक है, लेकिन फ़िल्म के हर फ्रेम पर छाप आमिर खान की है। कहानी बीते सदी के आठवें दशक से शुरू होकर अब तक आती है। बीच में भारत की क्रिकेट विश्व कप में मिली पहली जीत, operation blue star, Indira Gandhi की हत्या, उनके अंतिम संस्कार में सुबकते राजीव गांधी हैं।
बाबरी विध्वस्त है, लाल कृष्ण आडवाणी की रथ यात्रा है, मुंबई बम धमाके हैं, अबू सलेम और मोनिका बेदी की कथित प्रेम कहानी है और है वाराणसी के घाटों पर लिखा नारा, अब की बार मोदी सरकार। मुंबई फ़िल्म इंडस्ट्री से करीब से वाकिफ लोग जानते हैं कि यहाँ अब सिर्फ़ प्रोजेक्ट बनते हैं, हीरो की फ़ीस कितनी होगी, फ़िल्म की मेकिंग पर खर्चा कितना आएगा, फिर फ़िल्म ओटीटी पर कितने की बिकेगी, म्यूज़िक और सैटेलाइट राइट्स से कितना पैसा आ जाएगा, ये सब गुणा भाग करके फ़िल्म शुरू हो जाती है, बिक जाती है। सिनेमाघरों में फ़िल्म चलेगी कि नहीं, इसकी खास परवाह इन प्रोजेक्ट बनाने वालों को नहीं होती है। लेकिन फ़िल्म Laal Singh Chaddha प्रोजेक्ट नहीं है, ये सिनेमा है। ये एक ऐसे इंसान का जुनून है जिसने खुद को पर्दे पर एक लाचार इंसान के तौर पर पेश करने का जोखिम लिया है। ये सच है कि आमिर सुर्खियों के शौकीन इंसान भी रहे हैं और बिना सोचे विचारे दिए वक्त का भी अब उनके दुश्मन बने हुए हैं। लोगों ने उन्हें मार्केटिंग गुरु के तौर पर स्थापित करने की कोशिश भी मार्केटिंग के तौर पर ही की। लेकिन जो आमिर खान को करीब से जानते हैं वे सब ये भी जानते हैं कि आमिर अपने काम में खुद को किस तरह से झोंक देते हैं। कोई पचास साल बाद जब कोई हिंदी सिनेमा पर कुछ लिखेगा तो आमिर खान की गिनती उनमें ऐसे फिल्मकार के तौर पर होगी जिसने पर्दे पर किरदार जैसा दिखने का हिंदी सिनेमा में चलन शुरू किया। यहाँ भी वह आमिर खान किसी कोने से नहीं दिखते। शुरू के दृश्यों में भले ही किरदार में पीके की झलक मिलती है और शाहरुख खान के भी जवान दिखने के लिए उनके चेहरे पर फ़ैन जैसे स्पेशल इफ़ेक्ट डाले गए हों, लेकिन एक बार लाल को अपना कमाल समझ आ जाता है तो फ़िल्म का ग्राफ ही बदल जाता है। बीते पचास साल की महत्वपूर्ण घटनाओं को पन्ना दर पन्ना समेटती फ़िल्म Laal Singh Chaddha को देखना सिनेमा को समझने के लिए ज़रूरी है। आमिर खान की कमाल की अदाकारी इस फ़िल्म की आत्मा है और आमिर का फ़िल्म में आमिर खान ना लगना ही इस फ़िल्म की जीत है। साथ ही ज़रूरी यह भी जानना है कि हिंदी सिनेमा के दर्शक वाकई सिनेमा देखना चाहते हैं कि वे बस विस्मयकारी दृश्यों को देखकर अचंभित होते रहते हैं और के जी एफ़ टू और आर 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 जैसी फ़िल्मों पर ही पैसे लुटाते रहेंगे। फ़िल्म Laal Singh Chaddha को देखने के दौरान आसपास की सीटों पर बैठे लोग सुबकते महसूस होते हैं। ऐसा इसलिए क्योंकि यह फ़िल्म एक प्रेम कहानी है, Laal Singh Chaddha और रूपा डिसूजा की प्रेम कहानी। रूपा बचपन में ही लाल के घर रहने आ जाती है। दोनों साथ पढ़ते हैं, स्कूल जाते हैं। रूपा का हर काम लाल खुशी खुशी करता है, लेकिन बचपन में दस रुपए के लिए अपनी माँ को खो देने वाली रूपा को अमीर बनना है। किसी भी तरह वह मॉडल बनती है और मुंबई आकर हीरोइन बनने के दलदल में ऐसी फंसती है जहाँ से निकलने के लिए उसे आत्महत्या ही एकमात्र रास्ता नजर आता है। दुबई में दाऊद जैसे दिखते शख्स को शराब परोसती नजर आती है। अबू सलेम जैसा दिखता डॉन उसे अपनी रखैल बनाकर रखता है और Laal Singh Chaddha से जब वह फिर मिलती है तो उसके संग पूरी रात दिल्ली की सड़कों पर घूमते हुए गुजार देना उसे अच्छा लगता है। रूपा डिसूजा से रूपा कौर बनने की करीना कपूर की कहानी भी फ़िल्म Laal Singh Chaddha का मज़बूत आधार है। Laal Singh Chaddha बनकर आमिर ने अगर बतौर अभिनेता खुद को और निखारा है तो करीना कपूर भी अरसे बाद अपने रंग में दिखी हैं। रूपा का रूप बनने से लेकर उसे जीत कर दिखाने तक में करीना ने बेहतरीन काम किया है।
करीब 180 करोड़ रुपए की लागत से बनी फ़िल्म लाल सिंह चड्ढा वाकई मेहनत से बनी फ़िल्म है। पूरा देश इस फ़िल्म में नज़र आ जाता है। अपने दादा परदादा की तरह चड्ढे बनियान का कारोबार करने की हसरत लिए फौज में आया बाला फ़िल्म को एक अलग पुट प्रदान करता है। तो कारगिल की पहाड़ियों पर हुई जंग में घायल पाकिस्तानी की अलग कहानी है। हिंदुस्तान में रहकर उसका दिल बदलता है। बहत्तर हूरों वाली बात उसे भी छलावा लगने लगती है। लाल सिंह चड्ढा उस पर भरोसा करता है और अपनी कंपनी में ऊँचा ओहदा देता है, लेकिन वह वापस घर जाना चाहता है, बच्चों के लिए एक स्कूल खोलना चाहता है और पाकिस्तान के लोगों को बताना चाहता है कि असल हिंदुस्तान क्या है और उन्हें क्या समझाया जा रहा है। बाला के किरदार में नागा चैतन्य और पाकिस्तानी हमलावर के रूप में मानव विज ने फ़िल्म लाल सिंह चड्ढा में नगीने जड़े हैं और लाल के माँ के रूप में मोना सिंह ने भी अपनी तरफ़ से पूरी कोशिश की है। यही वह किरदार है जो लाल को लाल सिंह चड्ढा बनाता है। फ़िल्म लाल सिंह चड्ढा की तकनीकी टीम इसकी जान है। सत्यजीत पांडे ने अपने कैमरे से जो भारत दर्शन इस फ़िल्म में कराया है, वह कई बार देखते समय डिस्कवरी चैनल की किसी डॉक्यूमेंट्री सा एहसास दिलाता है। ट्रेन से अमृतसर जाते लाल सिंह चड्ढा के सहयात्रियों से बातचीत के ज़रिए बयां होती फ़िल्म शुरू में थोड़ी धैर्य भी मांगती है और इंटरवल के बाद जैसे ही फ़िल्म सरपट भागना शुरू करती है तो फ़िल्म के क्लाइमैक्स तक आते आते कई बार रुलाती है। फ़िल्म के इस चुस्त संपादन के लिए हेमंती सरकार के लिए भी तालियाँ बनती हैं। अमिताभ भट्टाचार्य और प्रीतम ने मिलकर फ़िल्म के संगीत पर मेहनत काफ़ी की है, पर फ़िल्म के संगीत का कोई खास योगदान फ़िल्म के विकास में नहीं दिखता और फ़िल्म की इकलौती कमज़ोर कड़ी भी फ़िल्म का संगीत ही है। अगर आपको अरसे से एक फ़िल्म ऐसी देखने का इंतज़ार रहा है जिसमें अच्छे सिनेमा के सारे नहीं लेकिन आधिकारिक तत्व मौजूद हों, तो फ़िल्म लाल सिंह चड्ढा ज़रूर देखनी चाहिए। फ़िल्म जो पहले से ही बनी एक फ़िल्म का हिंदी अनुकूलन है तो ऑस्कर में तो ये नहीं जाएगी और हो सकता है कि अंतर्राष्ट्रीय फ़िल्म पुरस्कारों की सीमित सोच वाली ज्यूरी भी इसे नज़रअंदाज ही करे, लेकिन इसका असली पुरस्कार वह प्यार होगा जो सिनेमाई के सुधी दर्शक इसे देने वाले हैं। लाल सिंह चड्ढा को अलग रीमेक से इतर स्टैंड अलोन की तरह देखना चाहिए, क्योंकि इसके पास कहने के लिए फॉरेस्ट गंप से ज़्यादा कुछ है। इसका मतलब ये बिल्कुल नहीं है कि फॉरेस्ट गंप आमिर खान की फ़िल्म से कमतर है। लाल सिंह चड्ढा के सामने हमेशा चुनौती थी कि वो फॉरेस्ट गंप के आसपास पहुँच पाए। यह फ़िल्म उस चुनौती से कहीं आगे जाती है, यही इसका हासिल है। लाल सिंह चड्ढा एक मस्ट वॉच फ़िल्म है, क्योंकि ये आपके भीतर के दर्शक से नहीं, इंसान से बात करती है। आमिर खान वो आदमी है जिन्हें पता है कि उनकी पिछली फ़िल्म लोगों को पसंद क्यों नहीं आई। जो आदमी इतना अवेयर होकर काम करेगा वो हर मुश्किल का कार्ड ढूंढ लेगा। जिसे अपनी गलती पता है आप उसे अपराध बोध नहीं करा सकते। आमिर की परफॉर्मेंस ऐसी है जिसे लंबे समय तक याद रखा जाएगा, इसलिए नहीं कि वो बहुत कमाल की परफॉर्मेंस है, बल्कि इसलिए कि वह बड़े सिंसियर और सिंपल तरीके से किया हुआ काम है। मुझे हमेशा से लगता रहा कि करीना कपूर अपने दौर की सबसे कमाल एक्टर हैं, मगर मेरे पास ऐसा कोई सबूत नहीं था जो मैं लोगों के सामने पेश कर पाऊँ। लाल सिंह चड्ढा ने मेरी उसी मुसीबत का हाल दे दिया। उन्होंने फ़िल्म में रूपा का रोल किया है।
नागा चैतन्य ने बाल नाम के एक आर्मी मैन का रोल प्ले किया है, जिससे लाल की पक्की दोस्ती हो जाती है। चैतन्य का काम बढ़िया है। जब तक आप मेन मेक निकालते ना बैठे हों, मोना सिंह ने फिल्म में लाल की मां गुरप्रीत का रोल किया है, जिनसे आपको किसी किस्म की शिकायत नहीं होती। वो फिल्म के इमोशन कोर को मजबूत करती हैं। मानो भी छोटे मगर ज़रूरी किरदार में फिल्म का एक बड़ा विमर्श सामने लेकर आते हैं। Laal Singh चड्ढा एक भोले भाले आदमी की कहानी है जो चतुर दुनिया में रहता है। लाल हर चीज़ को हैरत भरी निगाहों से देखता है, इसलिए फिल्म के अधिकतर हिस्सों में उसकी आंखें चौड़ी रहती हैं। आमिर खान अपने इंटरव्यूज में बताते हैं कि वे जब भी कोई ऐसा किरदार निभाते हैं जो मासूम हो, तो वह वैसा भी बर्ताव करते हैं। उनकी आंखों के औसत से ज़्यादा खुले रहने के पीछे की वजह यही है। पीके नामक एक एलियन धरती पर आता है, उसके लिए हर चीज़ नई है, इसलिए सब कुछ फटी आंखों से देखता है। Laal Singh Chaddha भी वैसा ही किरदार है। वो जिस दुनिया में रहता है उसके बारे में उसे ज़्यादा कुछ पता नहीं है। वो अपने सामने होती चीज़ें देखता है तो हतप्रभ रह जाता है, इसलिए उसकी आंखों में शौक और सरप्राइज का मिला जुला भाव देखने को मिलता है। जब आप ये फिल्म देखोगे तो मामला बेहतर समझ पाएंगे। आमिर हर फिल्म में एक जैसी एक्टिंग करते हैं, जैसी बातें नहीं कहेंगे। ओड टू my father भी एक ऐसी ही फिल्म है। कोरियन भाषा की इस फिल्म पर सलमान खान ने भारत नाम की फिल्म बनाई, मगर उस फिल्म में एक दिक्कत थी, उसके हीरो सलमान खान थे। सलमान खान किसी भी फिल्म में पहले सलमान खान होते हैं, किरदार वगैरह सेकेंडरी चीज़ें हैं। आमिर खान ने इस चीज़ पर फतेह हासिल कर ली है, उनके लिए फिल्म का दर्जा अव्वल है। Laal Singh Chaddha आज़ादी के बाद भारत में घटी हर ज़रूरी घटना को अपने कैनवास पर जगह देती है, मगर वो जज नहीं बनती। वो सिर्फ घटना दिखाती है और आगे बढ़ जाती है, सही गलत के चक्कर में नहीं पड़ती। दर्शक उस चीज़ को कैसे देखना चाहता है वो उसकी मर्जी। इस फिल्म में इमरजेंसी हटाने से लेकर इंदिरा गांधी की हत्या, सोमनाथ रथ यात्रा से लेकर ट्वेंटी सिक्स स्लैश इलेवन आतंकी हमले और अन्ना आंदोलन तक का जिक्र आता है, मगर वो एक आदमी के जीवन काल में होने वाली घटना भर है, वो उसका जीवन नहीं है। Laal Singh Chaddha एकदम सिंपल फिल्म है। इसमें कोई ऐसी फिल्म नहीं है जो अलग से जोड़ी हुई लगती है। Laal Singh Chaddha एक असाधारण इंसान है, उसके दिमाग में कोई केमिकल लोचा नहीं है। हर इंसान के दिमाग में होता है, तभी तो सब लोग एक दूसरे से अलग होते हैं, मगर ये फिल्म उस इंसान को साधारण तरीके से डील करती है। यही चीज़ इस फिल्म को खास बनाती है। साधारण और असाधारण धारणाएं हैं, लोग बस होते हैं। आपको बस उस इंसान की कहानी को उसके नज़रिए से देखना है। हर नज़रिया सिनेमा है। ऐसे ही एक नज़रिए का नाम है Laal Singh Chaddha. अच्छी फिल्म क्या होती है जिसे देखकर आपको ना लगे कि ये एक एकतरफा बात कर रही है, कहानी के सिर्फ एक पहलू को डिस्कवर कर रही है। अच्छी फिल्म वो होती है जो अपनी कहानी के प्रति ईमानदार होती है। अगर आपने Tom Hanks starrer Forrest Gump देखी है तो आपको पता होगा कि ये एक आदमी और एक देश की कहानी है जो साथ साथ चलती है। ना चाहते हुए भी Laal Singh Chaddha की तुलना फॉरेस्ट गंप से होगी, फॉर ऑब्वियस रीजन। मगर Laal Singh Chaddha अपने आप में मुकम्मल फिल्म है। Laal Singh Chaddha पठानकोट में रहने वाले लाल नाम के एक लड़के की कहानी है। उसके पैर में कुछ समस्या है। उसके साथ समय गुजारने वालों को लगता है कि वह मंदबुद्धि है। लाल की माँ बड़ी मशक्क़त के बाद अपने बेटे का नाम एक नॉर्मल स्कूल में लिखवाती है। नॉर्मल स्कूल में वो होता है जहाँ कथित स्वस्थ मानसिक अवस्था वाले बच्चे पढ़ते हैं। जो बच्चे अलग हैं उनके लिए अलग स्कूल है, मगर लाल की माँ को लगता है कि उनका बच्चा दूसरे बच्चों जैसा ही है। नॉर्मल स्कूल में दाखिला पाने के बाद लाल की मुलाकात रूपा नाम की लड़की से होती है। रूपा हर संभव तरीके से लाल की ज़िंदगी बदल देती है। ऐसा लाल को लगता है कि ज़िंदगी का बदलना क्या होता है, वो आपको अपनी ज़िंदगी के बदलने के बाद पता चलेगा। मैं पिछले कुछ समय से सोशल मीडिया पर बायकॉट वाला ट्रेंड देख रहा हूँ। मैं सिर्फ सिनेमा के लिहाज से बात कर रहा हूँ। Laal Singh Chaddha का बहिष्कार करने की मांग लंबे समय से चल रही है, मगर मैं Laal Singh Chaddha को देखने के बाद कह रहा हूँ कि हर व्यक्ति को यह फिल्म ज़रूर देखनी चाहिए। इसलिए नहीं कि यह फिल्म आपको देशभक्ति पर लेक्चर देती है। Laal Singh Chaddha आपको इसलिए देखनी चाहिए क्योंकि ये एक अच्छी फिल्म है। अभिनेता और निर्माता आमिर खान की ड्रीम प्रोजेक्ट Laal Singh Chaddha ने आखिरकार सिनेमाघरों में दस्तक दे दिया है। आमिर खान इस फिल्म की शूटिंग पिछले चार सालों से कर रहे हैं, जबकि फिल्म की स्क्रिप्ट चौदह साल पहले लिखी जा चुकी है। दस साल फिल्म के rights Hollywood film Forrest Gump से लेने में चले गए। कुल मिलाकर Laal Singh Chaddha बहुत मेहनत से बनी फिल्म है, जो सभी को देखनी चाहिए। ऑस्कर प्राप्त फिल्म फॉरेस्ट गंप की यह फिल्म आधिकारिक रीमेक है। कहानी वही है, लेकिन भारतीय संस्कृति और इतिहास को जिस तरह से कहानी में जोड़ा गया है, वह फिल्म में नएपन को लेकर आया है। यह पठानकोट में रहने वाले Laal Singh Chaddha की कहानी है। लाल चल नहीं पाता, कोई भी बात उसे देर से समझ आती है। लोगों को वह जब अपने से अलग कोई दिखता है तो उसे कमतर मानने लगते हैं, लेकिन उसकी माँ उसे किसी से कमतर नहीं मानती। वह लाल को कहती है कि वह जो चाहता है वह कर सकता है। वह वैसा ही करता भी है, लेकिन अपने तरीके से। किस तरह से वह अपने आसपास के लोगों की ज़िंदगी और सोच को बदलता है, यह फिल्म इसके साथ उसके प्यार की भी जर्नी है, जो सरल कहानी को पूरी तरह से इमोशनल बना गया है। बीच बीच में हल्के फुल्के पल भी हैं जो होठों पर हंसी भी लाते हैं। स्क्रिप्ट की खूबियों की बात करें तो Laal Singh Chaddha में आज़ादी के बाद भारत में हुई हर बड़ी घटना को खुद में समेटा है, इमरजेंसी से लेकर मोदी की सरकार बनने तक। लेकिन वह किसी भी घटनाक्रम पर अपनी राय नहीं थोपती कि यह अच्छा है या बुरा, कोई बहसबाजी भी नहीं है। मौजूदा दौर में हर छोटी बात का सोशल मीडिया पर जिस तरह से लोगों के बीच बतंगड़ बनता है, ऐसे में फिल्म के नायक का बड़ी घटनाओं के इर्द गिर्द होने के बावजूद उसका बेफिक्री वाला अंदाज किरदार को न सिर्फ खास बनाता है, बल्कि कुछ सोचने को मजबूर भी करता है। इसके साथ ही आमतौर पर जिन किरदारों को सिनेमाघरों और समाज में गिरे कहा जाता है, जैसे मानव विज का किरदार हो या करीना कपूर का मोनिका बेदी से प्रेरित किरदार, सभी को पूरी संवेदनशीलता के साथ दिखाया गया है। खामियों की बात करें तो फिल्म थोड़ी लंबी हो गई है, खासकर फर्स्ट हाफ में। दूसरे हाफ में कहानी गति के साथ आगे बढ़ती है। अभिनय की बात करें तो यह फिल्म आमिर खान की है। उन्होंने अपने किरदार पर बहुत मेहनत की है। वो स्क्रीन पर काफ़ी अलहदा अंदाज में भी नजर आए हैं, लेकिन कहीं ना कहीं उनके किरदार को देखते हुए आपको धूम थ्री में आमिर खान के दूसरी वाली भूमिका और पीके की छाप दिखी जाती है। करीना कपूर का किरदार कहानी का अहम आधार है, जिसे उन्होंने उम्दा अभिनय से मजबूत बनाया है। वो रूपा के किरदार की ख्वाहिश, असुरक्षा की भावना, बचपन के दर्द के साथ बाखूबी छाप छोड़ती हैं। इस फिल्म में उन्होंने अपना बेहतरीन परफॉर्मेंस दिया है। मानव विज और मोना सिंह ने भी इस फिल्म में यादगार परफॉर्मेंस दी है। नागा चैतन्य भी अच्छे रहे हैं। फिल्म की सिनेमेटोग्राफी उम्दा रही है। फिल्म का हर फ्रेम आपको फिल्म के और करीब ले जाता है, फिर चाहे लद्दाख, कन्याकुमारी, दिल्ली के खूबसूरत लोकेशंस हो या फिर लाल का घर और उसके आसपास की दुनिया। फिल्म में भारतीय इतिहास की घटनाओं का समावेश वीएफएक्स के माध्यम से बाखूबी से किया गया है। ऑपरेशन ब्लू स्टार, पूर्व प्रधानमंत्री इंदिरा गांधी की हत्या, बाबरी मस्जिद विध्वस्त, ट्वेंटी सिक्स स्लैश इलेवन के विजुअल्स को कहानी में जोड़ा गया है। फिल्म के संवाद अच्छे बन पड़े हैं। गीत संगीत कहानी के अनुरूप है। बैकग्राउंड म्यूजिक शानदार है। आमिर खान तीन चार सालों में आते हैं और जब वे आते हैं कमाल करते हैं। इस बार Laal Singh Chaddha को लेकर माहौल जरा नेगेटिव बना हुआ है। Film Hollywood film Forrest Gump का रीमेक है और इस वजह से नहीं किन्हीं और ही वजहों से फिल्म के बायकॉट की मांग हो रही है। लेकिन अगर आप सिनेमा से प्यार करते हैं तो इस फिल्म को बायकॉट मत कीजिएगा। Laal Singh Chaddha बचपन से चल नहीं पाता और उसमें समझ की भी कमी है। चलना तो सीख जाता है, दौड़ना भी सीख जाता है, लेकिन समझ अभी भी कम है। लेकिन तब भी वो ज़िंदगी में कमाल करता है। आर्मी में जाता है और बहुत कुछ ऐसा करता है जो आपको प्रेरित करता है और काफ़ी कुछ सिखा जाता है। वो इश्क करता है तो शिद्दत से करता है, पर क्या उसे उसका प्यार मिल पाता है, ये इस फिल्म में ट्विस्ट के साथ दिखाया जाता है। आमिर खान की एक्टिंग को शायद रिव्यू नहीं किया जा सकता, लेकिन फिल्म का ट्रेलर आने के बाद कई तरह की बातें हुई कि आमिर तो अपनी ही फिल्मों की कॉपी कर रहे हैं, लेकिन Laal Singh Chaddha देखकर आपको ऐसा नहीं लगेगा। आप आमिर के कायल हो जाएंगे। ट्रेन में गोलगप्पे कैसे आए इसका जवाब भी मिल जाएगा। आमिर एक एक फ्रेम में छाए हुए हैं। उनका बचपन से अधेड़ उम्र तक का सफ़र कमाल तरीके से दिखाया गया है। छोटे आमिर खान ने भी कमाल की एक्टिंग की है और बड़े वाले तो हैं ही लाजवाब। करीना कपूर का काम अच्छा है, हालांकि उनका रोल थोड़ा कम होना चाहिए था। नागा चैतन्य आपका दिल जीत ले जाते हैं। आर्मी का ये जवान चड्डी बनियान का बिजनेस करना चाहता है और उसकी प्लानिंग का तरीका आपका दिल जीत लेता है। आमिर का माँ के किरदार में मोना सिंह का काम अच्छा है। मोहम्मद पाजी के किरदार में मानव विज का काम भी अच्छा है और शाहरुख खान का गेस्ट अपीयरेंस तो दिल ही जीत लेता है। कुल मिलाकर एक्टिंग के मामले में फिल्म शानदार है। अतुल कुलकर्णी ने फिल्म की कहानी लिखी और शानदार तरीके से लिखी है। फिल्म का फर्स्ट हाफ तो बहुत कमाल का है। आपकी आंखें कई बार नम होती है। आप हंसते भी हैं और रोते भी हैं, हैरान भी होते हैं। सेकंड हाफ थोड़ा स्लो है और लगता है कि लव स्टोरी वाला एंगल लंबा कर दिया गया है और उसे छोटा किया जा सकता था, लेकिन ये लव स्टोरी Laal Singh Chaddha का काफ़ी अहम हिस्सा है। इस फिल्म के बायकॉट की मांग जोर शोर से हो रही है, लेकिन बायकॉट करने वालों की बात करने वालों को भी ये फिल्म पहले देखनी चाहिए, क्योंकि अच्छे सिनेमा को अच्छा ट्रीटमेंट जरूर मिलना चाहिए।